Hello everyone, welcome to G Centrick. और बेसिक कॉन्सेप्ट चल रहा है आपका, और इस बेसिक कॉन्सेप्ट में अगला जो टॉपिक है वो है आपका Voltage, EMF और Potential. ठीक है, ये तीनों ही मतलब एक है, बट Potential Difference थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है। हाँ, दोनों का हम लोग जो यूनिट है वो वोल्ट ही लिखते हैं, Potential Difference हो चाहे EMF हो, बट दोनों में क्या छोटा सा डिफरेंस है वो मैं अभी आगे के लेक्चर में आपको बताने वाला हूं। ठीक है, अब देखिए क्या होता है, ट्रेडिशनल तरीके से हम अगर Voltage को डिफाइन करने लगे, Potential को डिफाइन करने लगे, तो मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में भी बताया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी से इसको डिफाइन करेंगे तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा समझना। बट अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, सरफेस नॉलेज देख रहे हैं, AEJEE के एग्जाम के हिसाब से देख रहे हैं, इस वजह से यहां पर हम नेटवर्क पॉइंट ऑफ व्यू से ही चीजों को समझेंगे। ठीक है, अब देखिए यहां पर मैं आपको बेसिक सी फील देता हूं कि क्या हम Potential या Voltage या EMF या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, क्या है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स या Voltage या EMF, इसको क्या असल में क्या करता होगा हमारे सिस्टम में। क्योंकि ये तो हमने ये डायग्राम तो पिछली बार भी पढ़ लिया था कि यहां पर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और प्रोटॉन्स होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का क्या होगा, मोमेंट होगा, और फिर ये वाली जो बैटरी है वो इधर के साइड में क्या है, नेगेटिव चार्ज खींचेगी और कन्वेंशनल करंट का डायरेक्शन है। इस तरीके से हम लोगों ने पूरा प्रोग्राम पिछले लेक्चर में पढ़ लिया है। अब देखिए यहां पर हो क्या रहा है, ये Voltage आने से स्थिति क्या बदल रही है। सपोज करो जब Voltage नहीं था, थोड़ी देर के लिए कंडक्टर लेते हैं, इस कंडक्टर में पहले कोई भी Voltage अप्लाई नहीं किया, मान लीजिए जो बैटरी है ये अप्लाई नहीं करी होती, तो इस कंडक्टर के अंदर जो आयंस होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन दोनों होंगे, तो आराम से रिलैक्स होके क्या है इस कंडक्टर के अंदर रखे हुए हैं, एकदम रिलैक्स है, कोई मूवमेंट नहीं है, बिल्कुल सोए हुए हैं, थोड़ा बहुत करवट पलट रहे हैं बस, है ना, थोड़ा बहुत हल्का सा मूवमेंट हो रहा है। इस हल्के से मूवमेंट को भी क्या बोलते हैं, है ना, वो सब आप, अ, पीएन जंक्शन डायोड में डिटेल वर्जन में देखोगे, अभी हम इतना डिटेल वर्जन नहीं जा रहे हैं यहाँ पे। तो असल में ये जब हमने बैटरी अप्लाई नहीं करी, उसके पहले इस कंडक्टर के अंदर क्या हो रहे थे, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन आराम से सोए हुए थे। जैसे ही आपने क्या किया, यहां पर बैटरी अप्लाई करी, तो इस बैटरी की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इसके अंदर जनरेट हुई। इलेक्ट्रिक फील्ड जब लगी, इलेक्ट्रिक फील्ड जब लगी तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या हुआ, एक फोर्स डेवलप हुआ। उस फोर्स ने क्या किया, इन इलेक्ट्रॉन को बोला उठो चलो, क्या बोला, उठो और चलो। अब इलेक्ट्रॉन उठा, कहां चले, किधर चले, तो इन्होंने बोला कि जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उस डायरेक्शन में चलो आप। ठीक है, तो अल्टीमेटली यहां पर ये जो फोर्स का काम कर रहा है, कौन कर रहा है, Voltage कर रहा है। तो इसी वजह से इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी इसको हम बोलते हैं। इसका एक और नाम बोल सकते हैं कि ये असल, असल में क्या कर रहा है, प्रेशर बोल रहा है, इसके ऊपर क्या कर रहा है, प्रेशर अप्लाई कर रहा है। कौन सा pressure, electric pressure, due to क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इस वजह से इस Voltage को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक प्रेशर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल प्रेशर। तो हम क्या बोलेंगे, व्हाट इज Voltage. अगर अच्छे लेवल के, अ, डिबेट में जाएं या अच्छे लेवल के इंटरव्यू में जाएं तो हम ये बोल सकते हैं Voltage is a electrical pressure to circulate unit ampere current. क्या बोल सकते हैं, Voltage is a electrical pressure to circulate unit ampere current in a close loop या इन अ सर्किट।
ऐसा बोल सकते हैं। तो पावर सिस्टम में यही डेफिनेशन मैं आपको पढ़ाता हूं, बट नेटवर्क में नहीं पढ़ाता हूं। बट यहां पर अपने जेई लेई का, जेई और एई का जो सरफेस नॉलेज चाहिए, इस वजह से मैंने थोड़े थोड़े टर्मोलॉजी में आपको बता दिया, नहीं तो पता चले कहीं चार ऑप्शन लिखा रहा है इलेक्ट्रिकल प्रेशर Voltage है तो आप टिक ही नहीं कर पाओ। इस वजह से मैंने बोला कि इस Voltage को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल प्रेशर। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल प्रेशर, ठीक है। और ये क्या करता है भैया, ये फोर्स अप्लाई कर रहा है किनके ऊपर, इलेक्ट्रॉन को जगा रहा है in the presence of electric field. ये इलेक्ट्रिक फील्ड किससे आ रही है, इस वाली Voltage से। तो यहां के इस Voltage को हम एक और चीज बोल सकते हैं, Voltage के साथ साथ electromagnetic force, electro not electromagnetic, electromotive force, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है, EMF का नाम है। अब EMF और Potential Difference क्या होता है ये थोड़ी देर बाद देखेंगे हम लोग, समझ में आया? तो Voltage की कहानी समझ में आई, तो आप थोड़ी सी फील आने लगी होगी, अच्छा एक कंडक्टर दे दे अगर कोई और उसके अंदर अगर हम अगर एक्सटर्नल बैटरी लगा रहे हैं, इसका मतलब क्या कर रहे हैं, इसके अंदर के इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को डिस्टर्ब कर रहे हैं, और इस डिस्टर्बेंस की वजह से क्या हो रहा है, इस बैटरी लगाने की वजह से किसी डायरेक्शन में, क्योंकि देखो प्लस माइनस, अगर प्लस माइनस ऐसे होंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह का सबका डायरेक्शन बदल जाएगा, तो इनके ऊपर जो फोर्स है उसका भी डायरेक्शन बदल जाएगा, है ना। जैसे पिछली क्लास में बताया कौन सा फोर्स लगता है, फोर्स इक्वल टू क्यू ई, है ना, ये वाला फोर्स लगता है। अब चार्ज पे डिपेंड कर रहा है, किस पे, हम इलेक्ट्रॉन पे, तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज है, तो यहां पर बैटरी के हिसाब से क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज होगा, उसके हिसाब से फोर्स का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा, तो करंट का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये थोड़ी सी फीलिंग के साथ में आपको करंट, चार्ज, है ना, चार्ज, करंट, Voltage, ये तीनों के तीनों क्या है, एक ही धागे के अलग-अलग सिरे हैं, जिसको आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि आप चाहे डिप्लोमा किया हो चाहे इंजीनियरिंग किया हो, इलेक्ट्रिकल से हैं, तो ये छोटी-छोटी टर्मिनोलॉजी के ऊपर थोड़ा सा एक फीलिंग के साथ में पढ़ना जरूरी है, क्योंकि आप क्वेश्चंस को कई बार क्या होगा कि क्वेश्चन चार ऑप्शन में से आप बहुत आसानी से एलिमिनेट भी कर सकते हो एईजेई के एग्जाम्स में, इस वजह से थोड़ा सा प्रॉपर नॉलेज चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा बहुत डेप्थ पढ़ने की जरूरत है, ईएमएफटी के हिसाब से Potential पढ़ो, उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, जितना मैं बता रहा हूं सफिशिएंट है, ठीक है। चलो अब ट्रेडिशनल हमारी डेफिनेशन देख लेते हैं। ट्रेडिशनल डेफिनेशन क्या होती है, the work done to move a unit positive charge, unit positive लिख लिया, यूनिट चार्ज लिख लिया, एक ही बात है। The work done to move a unit charge from infinite to some reference point is known as EMF, Voltage और Potential. ये डेफिनेशन ऐसे कैसे लिखी रहने देना, कई बार थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ गया डेफिनेशन के हिसाब से, तो आपको कम से कम पता रहे कि क्या है, ठीक है। अब देखिए Potential क्या है, स्केलर क्वांटिटी। हमारा करंट क्या था, स्केलर क्वांटिटी था, ठीक है। तो Potential भी क्या है यहाँ पे, स्केलर है। फोर्स क्या होता था, फोर्स, फोर्स हमारा वेक्टर होता था। इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या होती है, वेक्टर होती है ना। ये छोटे मोटे डिफरेंसेस है। अब देखो यहां पर क्या बोला है कि work done to move unit charge, है ना। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मुझे Voltage को डिफाइन करना हो तो मैं Voltage को कुछ इस तरीके से डिफाइन करूंगा, V equal to Work done per unit charge dW by dQ, that is voltage. इसको अगर थोड़ा सा और अच्छे से लिखें तो हम इस तरीके से, अगर चेंज नहीं लिखना है, direct W divide by Q भी लिख सकते हैं, है ना। इसके डेप्थ में नहीं जा रहे, सिंपल आपका डेफिनेशन के हिसाब से फॉर्मूला ध्यान रखिए। अच्छा, इसकी यूनिट क्या हो जाएगी सर? यूनिट तो वर्क की यूनिट तो होती है सर जूल, है ना, तो ये जूल डिवाइडेड बाय चार्ज की यूनिट क्या होती है? कुलाम। तो जूल पर कुलाम भी क्या होती है? Voltage की यूनिट होती है, है ना, Voltage की यूनिट होती है जूल पर कुलम, नहीं तो वोल्ट वोल्ट याद रख लेना। और जो एसआई यूनिट है हमारी, जो एसआई यूनिट है वो हमारे साइंटिस्ट के नाम पे दिया है, दैट इज वोल्ट। Voltage की यूनिट क्या होती है? एसआई यूनिट क्या होगी? वोल्ट होगी, है ना, याद रख लेना एसआई यूनिट, ध्यान रखना ये चीज का। अब देखो ये क्या है, एलेसेंड्रो वोल्टा, वोल्टा के नाम पे, ये एक साइंटिस्ट थे, उनके नाम पे, उनके नाम के हिसाब से, उनके सम्मान में, उनके ऑनर में हमने इसका जो एसआई यूनिट लिया वोल्ट ले लिया है। अदरवाइज टेक्निकली देखें तो जूल पर कुलम होती है, बट एसआई यूनिट आप वोल्ट ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। तो अब देखो Voltage के साथ में क्या है, ये पूरा का पूरा हम लोगों ने लिख लिया। अब इसको मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट क्या होता है Voltage का, Voltage को कैसे मेजर करता है? वोल्ट मीटर से। तो ये भी आप ध्यान रख लेना, ये भी कई बार आपसे पूछा जाता है। वैसे तो आप मेजरमेंट पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से जानेंगे। तो वोल्ट मीटर से हम क्या करेंगे, वोल्ट मीटर से Voltage को मेजर करेंगे, ठीक है, वोल्ट मीटर से मेजर करेंगे। अच्छा एक चीज और बताता हूं यहां पे कि ये जो ये जो साइंटिस्ट है ना वोल्टा, इन्होंने एंटोनियो वोल्टा था, एलेजेंड्रो एंटोनियो वोल्टा, इन्होंने फर्स्ट वोल्टाइक बैटरी बनाई थी, इन्वेंट करी थी, है ना। और इन्होंने एक चीज और बोली थी कि यहां पर हम यह बोल सकते हैं कि वन, वन वोल्ट बोल सकते हैं, वन वोल्ट में one volt equal to one joule, one joule per coulomb. और इसको जूल को हम न्यूटन मीटर भी बोल सकते हैं, newton metre per coulomb, per coulomb, ठीक है। ऐसा पूछेगा नहीं, बट आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए यहाँ से। यहाँ पे डेफिनेशन, स्टैंडर्ड डेफिनेशन पता होनी चाहिए। स्केलर क्वांटिटी है, Voltage को D Q by D W by D Q लिखा जाता है, जूल्स पर कुलम। एसआई यूनिट क्या होती है? वोल्ट होती है। वोल्ट मीटर से हम लोग Voltage मेजर करते हैं, ठीक है। और ये हमारा one volt equal to one joule per coulomb, और इसको हम लोग वन न्यूटन मीटर पर कुलाम भी लिखते हैं। ये कई बार लिखे रहने दो, क्योंकि कई बार ऐसा आपको थोड़ा सा, थोड़ा सा सरफेस से हल्का सा पेनिट्रेट किया, डेप्थ में गए, तो यहां पर ये वाली चीज भी डाल सकते हैं, ठीक है। और वोल्टा हमारे क्या है, एक साइंटिस्ट थे, उनके ऑनर में ये यूनिट रखी गई है। इन्होंने फर्स्ट क्या इन्वेंट किया था, फर्स्ट वोल्टाइक बैटरी बनाई थी, ठीक है। चलिए, तो यहां पर इतना सफिशिएंट इंफॉर्मेशन है। इसके बाद हम चलते हैं थोड़ा सा देखें कि टाइप्स ऑफ Voltage क्या होते हैं। जैसे हमने करंट में देखा था ना एसी और डीसी, तो यहां पर भी Voltage के दो टाइप होते हैं। दो टाइप कौन से होंगे यहाँ पे, दो टाइप होंगे, एक डीसी Voltage होगा और ये हमारा एसी Voltage होगा, ठीक है। डीसी वही हमारा टाइम के साथ में चेंज नहीं होने वाला है ना, टाइम के साथ में चेंज नहीं होने वाला, कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं, ये हमारा डीसी। और एसी क्या हो जाएगा, एसी हो जाएगा हमारा एसी Voltage टाइम के साथ में चेंज होने वाला है ना। और आगे चल के टी अभी लिख लेना, अदरवाइज तो ओमेगा टी आता है, ठीक है। साइनोसॉइडल हर एक इंस्टेंट पे चेंज होगा, that is alternating, alternating in nature है ना। अल्टरनेटिंग क्या होगा, positive negative, positive negative, alternating positive negative negative आएंगे, इस वजह से अल्टरनेटिंग करंट एसी पॉपुलरली बोलते हैं, है ना, जिसके अंदर Voltage और करंट उसका नेचर अल्टरनेटिंग होता है, तो अल्टरनेटिंग Voltage या अल्टरनेटिंग करंट हम लोग बोलते हैं, बट पॉपुलरली एसी से हम लोग क्या करते हैं, जानते हैं। इनका क्लासिफिकेशन एसी और डीसी के नाम पे हुआ है, डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिंग करंट। बट सिर्फ करंट नहीं होता, Voltage भी होता है उसमें, बट पॉपुलर वर्ड यही है हमारे पास। चलिए अब देखो दोनों को जनरेट कैसे करते हैं। ये जो अल्टरनेटिंग करंट होगा, ये तो अल्टरनेटिंग Voltage होगा, ये तो हमारा क्या हो जाएगा, एसी जनरेटर, एसी जनरेटर है ना। और हमारा ये क्या हो जाएगा, या तो डीसी जनरेटर या तो फिर डीसी जनरेटर या फिर क्या बोल सकते हैं हम लोग, बैटरी, और हमारा बैटरी है ना, बैटरी। तो बैटरी से भी क्या हो सकता है, जनरेट हो सकता है डीसी Voltage, ठीक है। तो एप्लीकेशन वाइज बैटरी को हम ज्यादातर यूज करते हैं, है ना। जो हमारे बहुत सारे एप्लीकेशंस होंगे डीसी मोटर बेस्ड पे, वो सारे के सारे हम मशीन में पढ़ेंगे, डीसी मशीन में। वहां बताऊंगा आपको कि क्या-क्या यूटिलिटी है, क्योंकि इसके साथ में फायदा ये होता है कि बैटरी को पॉकेट में रख के भी हम कहीं पे ले जा सकते हैं, डीसी सोर्स को हम लोग कहीं पर भी ले जा सकते हैं, बट एसी सोर्स को नहीं ले जा सकते, एसी जनरेटर को जेब में नहीं भर सकते आप, है ना। तो ये थोड़े बहुत इसके एप्लीकेशंस होते हैं डीसी की वजह से, बैटरीज की वजह से बहुत बहुत बहुत। और आज की तारीख में तो जो आपके ईवीज है, है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है, तो वहां तो बैटरी का रोल और ज्यादा हो जाता है, ठीक है। चलिए टाइप्स ऑफ Voltage था। अब चलते हैं हम लोग EMF Potential Difference के बीच का क्या अंतर होता है वो आपको बताता हूं। सिंपल तरीके से देखेंगे, वैसे तो मैं GATE वाले सेक्शन में थोड़ा सा और डिटेल में जाता हूं, बट आपको थोड़ा सा आ, बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताता हूं। सपोज करिए एक सेल ले लेते हैं, है ना, एक सेल ले लिया मैंने। इस सेल में एक पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव होगा। ये सेल है, है ना, जो हम घड़ी में लगाते हैं उस तरह का एक सेल ले लिया हम लोगों ने थोड़ी देर के लिए। अब इस सेल में एक पॉजिटिव टर्मिनल होगा, एक नेगेटिव टर्मिनल होगा। अभी हम क्या कर रहे हैं, इस सेल को किसी भी सर्किट में कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, है ना, कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, है ना, कोई भी सर्किट में कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। सिर्फ हमने क्या किया, इसके पॉजिटिव टर्मिनल को पकड़ा और एक निगेटिव टर्मिनल को पकड़ा, है ना, पॉजिटिव टर्मिनल को पकड़ा और निगेटिव टर्मिनल को पकड़ा, और हमने इसके बीच में क्या लगा दिया, हमने इसके बीच में लगा दिया वोल्ट मीटर। क्या लगा दिया, वोल्ट मीटर।
Volt meter volt meter volt meter क्या करता है? वोल्ट मीटर मेजर करेगा Voltage. किसके क्रॉस मेजर करेगा? इन दो पॉइंट्स के क्रॉस, मतलब इस सेल के अंदर क्या है, पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में कितना Voltage रहेगा, मतलब इस सेल में कितना Voltage है, कितनी कैपेसिटी का है, तो ये मेजर करेगा। तो अभी हमने क्या किया है, इस सेल को किसी भी सर्किट में कनेक्ट नहीं किया है, क्योंकि सर्किट में कनेक्ट करने का मतलब होता है सेल के साथ में वायर, कंडक्टर और साथ में एक रेजिस्टेंस। उस कंडक्टर का ही रेजिस्टेंस होगा, या उससे रेजिस्टेंस से कोई बल्ब कनेक्ट कर दे या कुछ और कनेक्ट कर दे, जैसा श्रद्धा भक्ति हो, तो उस हिसाब से। तो अभी हमने वो सब कनेक्ट नहीं किया है, अभी सिंपल एक सेल है और हम इस सेल क्या कर रहे हैं, वोल्ट मीटर लगा दिया। अब ये जो वोल्ट मीटर जो भी मेजर करेगा, ये इसको बोलते हैं हम लोग एक्चुअल में EMF. क्या बोलेंगे? EMF, और बोलेंगे इसका Voltage. क्या बोलेंगे? Voltage, ठीक है, या फिर Potential, मतलब इस बैटरी का EMF, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, या बोल सकते हैं सप्लाई Voltage. तो जब मार्केट में आप सेल खरीदने जाते हैं ना, सेल के ऊपर 2 वोल्ट, 3 वोल्ट, 5 वोल्ट, ये जो लिखा रहता है ना, सारे के सारे क्या होती है, EMF की वैल्यूज होती है। क्या होती है? EMF की वैल्यूज होती है, Potential Difference की नहीं, EMF की वैल्यू होती है। अब Potential Difference को समझते हैं थोड़ा सा, आइए। Potential Difference में क्या होगा, देखिएगा, ये सेल जब हमने प्लस और माइनस, इससे अगर कोई लोड कनेक्ट कर दिया, उस लोड का मान लीजिए कोई बल्ब है, उसका एक रेजिस्टेंस है थोड़ी देर के लिए, है ना, रेजिस्टेंस आर है, वो कनेक्ट कर दिया। जैसे ये कनेक्ट किया आपने, अब सेल से क्या कनेक्ट कर दिया, रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया। जैसे कनेक्ट किया तो यहां से करंट फ्लो करेगा, यहां से करंट फ्लो करेगा, वो करंट इस तरीके से जाएगा जाएगा, और इस बैटरी का भी कुछ ना कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगा, थोड़ा सा ड्रॉप तो बैटरी में भी होगा, है ना। तो एक इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर भी हो सकता है, यहाँ पे स्मॉल आर भी हो सकता है। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा, अ, सर्किट के फॉर्म में अगर बनाऊं, है ना, थोड़ा थोड़ी देर के लिए सर्किट के फॉर्म में बनाऊं, तो ये जो बैटरी है, इस बैटरी में पहले से जो Voltage था वो दैट इज EMF, है ना, क्या था पहले से प्लस और माइनस जो था वो हम बोल सकते हैं EMF, और इसको शॉर्ट फॉर्म में ई बोल देते हैं, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में क्या बोल देते हैं, ई बोल देते हैं। इस प्लस माइनस का जो एक इंटरनल रेजिस्टेंस होगा जो कि सीरीज में कनेक्ट होता है, आगे चल के मैं सोर्सेस में आपको पढ़ाऊंगा, है ना, कि क्यों सीरीज में होता है। और उसके बाद क्या कनेक्ट है, इन दो टर्मिनल से, ये टर्मिनल ए और टर्मिनल बी, है ना, ये टर्मिनल ए और ये टर्मिनल बी, ठीक है। तो इससे कनेक्ट है हमारा रेजिस्टेंस, जो कि बोलते हैं लोड, है ना, ये रेजिस्टेंस कनेक्टेड है। समझ गए, इसको बस मैंने उल्टा कर दिया और इस तरीके से बना दिया। अब इस दो पॉइंट्स के, इस ए और बी के बीच का जो ड्रॉप है, इसको बोलते हैं हम लोग Potential ड्रॉप। क्या बोलेंगे? Potential Difference इन ए और बी दो नोड के बीच का जो डिफरेंस है, Voltage का जो डिफरेंस है, या फिर इस रजिस्टर के अक्रॉस का जो ड्रॉप है, उसको बोलते हैं Potential Difference. इसको हम डिनोट करते हैं अभी वी से डिनोट कर देते हैं। एक करंट फ्लो किया होगा आई करंट, तो मान लीजिए यहाँ पे सिंपल केवीएल तो लिखता आता ही है आपको, बाकी मैं सिखाऊँगा केवीएल कैसे लिखा जाता है, बट अभी सिंपल केवीएल अगर आप लिखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिंपल केवीएल कि वी नॉट वी है ना, यहाँ से चलते प्लस माइनस, और यहाँ पे प्लस से एंटर करेगा माइनस से लीव करेगा, तो plus E minus I R और minus V equal to zero. ये वी क्या है? Potential Difference है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा रीअरेंज करें तो V plus I into R, V plus I into R. अब ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए कि डिफरेंस आ गया कि नहीं। EMF ई है, V क्या है? Potential Difference है, है ना। तो अब दोनों एक कहाँ है? अलग अलग है ना, बिल्कुल अलग अलग है। अच्छा, ये दोनों एक कब हो सकते थे? EMF Potential Difference एक कब होते? जब हम इंटरनल रेजिस्टेंस इसका अगर जीरो मान लेते, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस क्या मान लेते? जीरो मान लेते। बट प्रैक्टिकली इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो हो नहीं सकता, कुछ ना कुछ तो रेजिस्टेंस रहता ही रहता है, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस है कि EMF और Potential Difference के बीच में। अब आपको दो तीन चीजें यहाँ से समझ में आ रही होगी और आप खुद भी रियलाइज कर रहे होंगे कि सर एक बात तो तय है कि मार्केट में जब हम लेने गए सेल को तो उसके ऊपर जो भी लिखा था वो EMF, उसकी जो भी वैल्यू थी वो EMF था असल में। और जब हमने उसको आके घर में उससे बल्ब या कुछ भी एलईडी वगैरह कनेक्ट करी, लोड कनेक्ट किया, दैट मींस कि रेजिस्टेंस है, और वहाँ पर जो ड्रॉप हुआ उस उन दोनों के बीच का जो उस लोड के अक्रॉस का जो टर्मिनल था उसके अक्रॉस का जो Voltage ड्रॉप है उसको बोलते हैं Potential Difference. तो इसका मतलब है कि EMF क्या है, एक तरह का कॉज है। क्या बोल सकते हैं हम लोग यहाँ पे, है ना। चलो मैं थोड़ा सा इस साइड में लाता हूँ कि EMF, EMF और Potential Difference क्या है, EMF और Potential Difference हम ये बोल सकते हैं कि ये क्या है, एक तरीके का कॉज है, है ना, कॉज, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, इफेक्ट आ रहा है लोड साइड में, और उस इफेक्ट के दो टर्मिनल Voltage के ड्रॉप को हम बोलते हैं Potential Difference. तो Potential Difference EMF मतलब कॉज का क्या है, इफेक्ट है। तो EMF को हम बोलते हैं कॉज और Potential Difference को बोलते हैं इफेक्ट। एक और चीज बोल सकते हैं कि भाई EMF जो है वो सोर्स है, क्या है, हमारे इंटायर सर्किट का क्या है, सोर्स का काम कर रहा है। और ये हमारा Potential Difference क्या है, Potential Difference हम बोल सकते हैं लोड साइड है, ये load side difference, load side terminal voltage, terminal voltage, terminal voltage या फिर Potential Difference, जो भी बोलना चाहे। Potential Difference तो लार्ज कैटेगरी है, सोर्स है, और ये हमारा क्या है, लोड साइड टर्मिनल Voltage है। हम एक चीज और बोल सकते हैं कि भाई ये हमारा जो Potential Difference है ये जो रेजिस्टेंस है पार्ट ऑफ द सर्किट है, है ना। बट एक चीज दोनों में कॉमन है कि दोनों का जो मेजरमेंट होता है वो वोल्ट से, दोनों की यूनिट क्या है, यूनिट जो है दोनों की वो क्या है, वोल्ट, और इसकी भी क्या है, वोल्ट। बस इतनी जानकारी जरूरी थी, इससे ज्यादा की जरूरत नहीं थी। इसीलिए स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि सर सोर्स को भी वोल्ट बोल रहे, इसको भी वोल्ट बोल रहे, सिंबल भी वी है, तो डिफरेंस कहाँ आ गया? तो यही बेसिक डिफरेंस है। समझ में आया? तो ये सेल वाली जो स्टोरी है इससे आपको थोड़ा सा ज्यादा समझ में आएगा, है ना। सेल वाली स्टोरी से थोड़ा सा आप ज्यादा कनेक्ट करेंगे कि सेल लाए तो असल में जो हमारा सेल के ऊपर लिखा रहता है वो EMF है, उससे लोड कनेक्ट करोगे तो वो हमारा Potential Difference कहलाएगा, ठीक है। बस एक कॉज है, दूसरा इफेक्ट है, एक सोर्स का काम कर रहा है, एक लोड साइड के टर्मिनल, दो पॉइंट्स के या टर्मिनल का क्या है, Voltage Difference है, ठीक है। और अगर इंटरनल नहीं है, यहाँ पे सारा चीज नहीं है, तो डायरेक्टली EMF Potential Difference के बराबर हो सकता है। बट दोनों एक स्पेशल केस में दोनों बराबर हो सकते हैं, बट इसका मतलब दोनों एक नहीं है, है ना। दोनों में, उन दोनों के नेचर में डिफरेंस है, दोनों के काम करने के तरीके में डिफरेंस है। चलो समझ गए, बस इससे ज्यादा की जानकारी आपको यहां पर जरूरी नहीं थी, है ना। बाकी हम पढ़ते हैं power and energy. So power और एनर्जी को भी इसी लेक्चर में निपटा देते हैं, छोटा सा है पार्ट, आपको समझ में आ जाएगा बहुत आसानी से। चलो सबसे पहले मैं एक स्टोरी सुनाता हूं, है ना, पावर और एनर्जी में। देखिए क्या है, दो दोस्त थे, एक रंगीला था, एक रुस्तम था, है ना, दोनों के घर थे। चलो फटाफट एक स्टोरी से समझते हैं कि पावर और एनर्जी सर है क्या असल में, है ना। इसको थोड़ा सा एक एग्जाम्पल से समझते हैं ताकि आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। मान लीजिए रंगीला है, रंगीला, रंगीला का घर बना नया बिल्कुल पेटी पैक, और ये रुस्तम, दोनों के रुस्तम, ठीक है, दोनों के घर बने, हाउस नंबर वन और हाउस नंबर टू, दो घर बने। दोनों मार्केट गए और मार्केट से ये क्या-क्या उठा के लाए, दो पंखे उठा के लाए। दोनों दोस्त थे तो दोनों ये भी दो पंखे उठा के लाए, और सेम रेटिंग काय के उठा के लाए, सेम पावर रेटिंग के, सेम पावर के पंखे लेके आए, और फोर लाइट लेके आए, है ना, फोर लाइट, ये भी चार लाइट लेके आए उजाला करने के लिए, ठीक है। तो दोनों दोस्त थे, दोनों मार्केट गए और दोनों ने एग्जैक्ट पावर कैपेसिटी के दो दो पंखे और दो दो ट्यूबलाइट खरीदी। अब क्या हुआ, अब ये घर आए, कनेक्ट कर लिया और दोनों ने घर की ओपनिंग भी सेम डे करी, और थर्टी डेज के बाद, थर्टी डेज के बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल आया। After one month, after one month, after one month, after one month क्या आया कि जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है, इलेक्ट्रिसिटी, अ, जो बिल आया किसका, रुस्तम का, वो हजार रुपए आया और इसका आया आठ सौ रुपए, है ना। ये इलेक्ट्रिसिटी बिल आया, इलेक्ट्रिसिटी बिल, ठीक है। तो रुस्तम और रंगीला ने जब एक महीने बाद बिल भरने गए साथ में, क्योंकि ये हर काम साथ में करते थे, तो ये ऑनलाइन नहीं भरा इन्होंने बिजली का बिल, क्योंकि आज की तारीख में तो हर कोई ऑनलाइन भरता है, बट ये गए चलो बिल, बिजली का बिल है पहली मही-, पहले महीने का है तो साथ में भरा जाए। और इन दोनों का जब कन्वर्सेशन हुआ और पैसे देने गए तो इसको बड़ा बुरा लगा रुस्तम को कि यार मैं दो सौ रुपये ज्यादा क्यों भर रहा हूं। रंगीला से पूछा कि तुम्हारा बिल कितना है? रंगीला ने बोला आठ सौ है मेरा, इसने बोला हजार है मेरा। तो इसने बोला कि दो सौ रुपये मेरा कंजप्शन ज्यादा क्यों आ गया, दो सौ रुपये, क्योंकि हम दोनों के घर में तो दो पंखे और चार लाइट बराबर का पावर कैपेसिटी लगा है, बट इलेक्ट्रिसिटी बिल में डिफरेंस कहां है? तो गड़बड़ कहां हो रही होगी? गड़बड़ आपने सोच लिया होगा कि रंगीला ने बोला कॉमन सेंस लगा के कि ठीक है तेरे घर और मेरे घर में तो लोड तो बराबर है, दो फैन चार लाइट बराबर है, बट हो सकता है तूने ज्यादा चलाई होगी, क्योंकि मैं तो दो दिन के लिए घूमने भी गया था तो मेरे घर का कंजप इलेक्ट्रिसिटी और पंखे में बंद करके गया था, तूने दो दिन शायद ज्यादा एक्स्ट्रा चलाया होगा, इस वजह से बिल ज्यादा आ गया होगा। इसने कॉमन सेंस बेसिस पे अंदाजा लगाया। तो इसका मतलब क्या है कि रुस्तम को समझ में आया कि कहीं ना कहीं दोनों का सेम पंखे सेम लाइट है, बट अगर मैं ज्यादा चला रहा हूं तो ज्यादा मेरा क्या आ रहा, बिजली का बिल आ रहा। तो ये ज्यादा चलाने का मतलब टेक्निकली क्या समझे कि भाई इसने ज्यादा देर के लिए चलाया। ज्यादा देर का मतलब क्या समझे कि ज्यादा टाइम के लिए चलाया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पावर के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी बिल में एक चीज और जरूरी है कि उस पावर को आप कितनी देर के लिए कंज्यूम कर रहे हो, और ये कितनी देर को टेक्निकली में हम क्या बोलते हैं, टाइम बोलते हैं। इसीलिए आगे चल के एनर्जी का जो फॉर्मूला बन जाता है, एनर्जी का फॉर्मूला बहुत आसान है कि पावर के अंदर टाइम का मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाता है, एनर्जी बन जाता है। पावर के अंदर टाइम का मल्टीप्लाई कर दो तो एनर्जी बन जाता है। तो एक्चुअल में टाइम का बहुत बड़ा रोल है एनर्जी में, तो power into time that is energy. तो ये एक बेसिक सी चीज थी, बेसिक सी स्टोरी थी। अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा सोच रहे होंगे, थोड़ा सा ज्यादा पढ़े लिखे होंगे तो, कि सर वहां तो पावर फैक्टर वगैरह की भी बात होती है, बट अभी हम डीसी में बात करें, जब एसी पावर पढ़ाऊंगा तो वहां पे पावर फैक्टर के बारे में भी आपको बताऊंगा। अभी पावर फैक्टर रंगीला के दिमाग में पावर फैक्टर का भी आ सकता है, बट अभी नहीं, अभी डीसी लेवल पे ही हम लोग सिर्फ अभी एसी की बात नहीं कर रहे, डीसी की बात कर रहे हैं ना। सिंपल एक स्टोरी से समझो तो सिंपल एनर्जी का मतलब अभी मैं समझा रहा हूं, जैसे जैसे ग्रेजुअली टॉपिक बढ़ेगा तो डेप्थ में भी थोड़ा थोड़ा जाएंगे हम लोग, ठीक है। चलो, तो पावर और टाइम क्या होता है, एनर्जी होता है। ये फॉर्मूला आप ध्यान रखना। पावर को कैसे मेजर करते हैं, पावर का जो यूनिट होता है, इसका जो यूनिट होता है, इसका जो यूनिट होता है पावर का, पावर का जो यूनिट है उसको बोलते हैं वॉट। क्या बोलते हैं, वॉट। और इसका जो यूनिट है वो क्या होती है, जूल, है ना, जूल। और आगे चल के जो एनर्जी मीटर होता है आपका, एनर्जी मीटर, एनर्जी मीटर है ना, मेजरमेंट में पढ़ोगे आप अभी एनर्जी मीटर को डिटेल में। आपके घर में जो एनर्जी मीटर लगा हुआ है ना, वो काय में मेजर करता है, वो किलोवाट आवर में करता है, किलोवाट आवर है ना, किलोवाट आवर कि आपने किलोवाट मतलब पावर इनटू, है ना, ये क्या है, पावर, किलोवाट क्या है? पावर, और आवर्स क्या है? टाइम, है ना, कितने घंटे के लिए आप चला रहे हो, कितना किलोवाट, तो उससे बनता है एक यूनिट। अभी डिटेल में नहीं जा रहे, आप अभी सिंपल ये समझो कि पावर, पावर की जो यूनिट होती है वॉट होती है, एनर्जी की यूनिट होती है जूल होती है, है ना। और यहाँ पर एनर्जी मीटर जो आपके घर में लगा है उसको किलोवाट आवर में मेजर करते हैं। अच्छा, इनके मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से होते हैं, है ना। मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट देखें तो पावर को मेजर करने के लिए जो है ये होता है वाट मीटर। क्या होता है? Watt meter, watt meter. और एनर्जी को इलेक्ट्रोडायनामोमीटर होता है, जो कि आप कहां पढ़ोगे? इलेक्ट्रोडायनामोमीटर, इलेक्ट्रोडायनामोमीटर। ये अभी आप मेजरमेंट में बहुत डिटेल वर्जन में कितनी यूनिट बनी, कितने घंटे चलने से, सारा सारा डिटेल वर्जन आप कहां पढ़ोगे? मेजरमेंट में पढ़ोगे, है ना। अभी हमारा नेटवर्क का हिस्सा नहीं है, तो एक बेसिक सी जानकारी मैंने आपको बता दी। चलो अब डेफिनेशन से चलते हैं कि पावर क्या होता है। Rate of change of energy is called power, है ना। चलो तो power P equal to D rate of change of energy divided by with respect to D W by D T, है ना। तो ये हो जाएगा हमारा एक और यूनिट क्या हो जाएगी, joule per second. Joule per second एक और पावर की यूनिट है, बट एसआई में इसको हम कैसे लेते हैं, what is the unit of power, watt, है ना। वॉट, पावर की यूनिट क्या है, वॉट है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, अब अलग-अलग फॉर्मूले बन सकते हैं आगे चल के जब हम ओम्स लॉ पढ़ेंगे, या फिर इसको हम थोड़ा सा और अलग तरीके से लिखें। पावर को देखो, यहाँ पे डी डब्ल्यू और डी टी को मैंने कुछ इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। और इसमें काई का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, डी क्यू डी क्यू का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, कोई अंतर पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। बट अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा कि ये जो था इसको बोलते थे D W by D Q को Voltage, और D Q by D T को हम क्या बोलते थे, करंट। भाई किसकी definition, D W by D Q क्या है, Voltage, D Q by D T क्या है, करंट। तो ये हो गया Voltage करंट। तो पावर को हम Voltage और करंट के मल्टीप्लाई को भी हम क्या बोलते हैं, पावर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पावर बोलते हैं। आगे चल के हम क्या करेंगे, ओम्स लॉ पढ़ेंगे, ओम्स लॉ पढ़ेंगे, ओम्स लॉ, और ओम्स लॉ के हिसाब से ये Voltage और करंट हम कन्वर्ट करेंगे। काय में करेंगे, Voltage और करंट। तो ओम्स लॉ के हिसाब से R equal to V by I, है ना, ये रिलेशन से हम सारी चीजें कन्वर्ट कर सकते हैं। तो कन्वर्ट अगर करेंगे तो पावर के डिफरेंट डिफरेंट हमें फॉर्मूले मिलेंगे और डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले हो जाएंगे वी स्क्वायर बाय आर, या फिर हम बोल सकते हैं P equal to I square by I square into R. तो ये सब पावर के फॉर्मूले हैं, सब पावर के फॉर्मूले हैं। कहां कैसे लगेगा वो आगे हम सीखेंगे, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पे अभी बहुत सारे स्टूडेंट को डाउट होगा सर ये ओम्स लॉ वगैरह क्या है। अभी हम डिटेल वर्जन में ओम्स लॉ को आगे के लेक्चर्स में पढ़ेंगे। अभी सिर्फ ये देखिए कि ओम्स लॉ के हिसाब से R equal to V by I होता है। उस फॉर्मूले को रख के हम Voltage को करंट के अंदर और करंट को Voltage के अंदर चेंज कर देते हैं, जिससे ये हमें दो फॉर्मूले मिल जाते हैं। अभी इतना ही ध्यान रखो। अच्छा, थोड़ी देर बाद, थोड़े दिन बाद, ये अभी तो डीसी में बात हो रही है, जब हम एसी में जाएँगे, एसी में जाएँगे तो एसी को तो हम खैर डिटेल में पढ़ेंगे, बट एक छोटा सा इंट्रो ले लो यहाँ पे। छोटा सा इंट्रो क्या है कि अगर मैं एसी की बात करूँगा तो वहाँ पे इंस्टेंटेनियस पावर देखते हैं हम। क्या देखते हैं? Instantaneous, instanta-, instantaneous, instantaneous power, instantaneous power. Instantaneous power क्या होता है? P of T particular instant किसी टाइम टी पर, तो उसी टाइम टी पर Voltage क्या है और उसी टी टाइम पर करंट क्या है, इसको बोलते हैं हम इंस्टेंटेनियस पावर। क्या बोलते हैं? इंस्टेंटेनियस पावर बोलते हैं, ध्यान रखना। अब आपके दिमाग सर एवरेज पावर वगैरह क्या होता है, ये सब एसी में जाएँगे, ये भी इंस्टेंटेनियस पावर अभी सिर्फ बता दिया, लिख दिया है, अदरवाइज एवरेज पावर क्या होता है, ये सारा चीज आरएमएस पावर होता है या नहीं होता है, ये सारी चीजें हम लोग कहाँ पढ़ेंगे, हमारे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। इससे ज्यादा कि आपको अभी जरूरत नहीं है पावर एनर्जी में, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पर एनर्जी, एनर्जी को देख लेते हैं, तो वही पावर, पावर का उल्टा कर देंगे तो एनर्जी बन जाएगा। कैसे बन जाएगा देखो, P इक्वल टू अभी हमने क्या पढ़ा, D W by D T, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर D W equal to P D T, दोनों साइड में इंटीग्रेशन कर देंगे, डब्ल्यू जीरो से टी, और पावर देखो अब पावर के हिसाब से पावर का फॉर्मूला अलग-अलग हो सकता है, क्या क्या हो सकता है, voltage into current into D T हो जाएगा, या फिर और क्या हो सकता है, और हो सकता है W equal to power I square R D T हो सकता है। और क्या हो सकता है एनर्जी का फॉर्मूला, एनर्जी का फॉर्मूला हो सकता है, पावर को हम क्या लिख सकते हैं, V square by R into D T, ये भी लिख सकते हैं। और अगर मुझे इंस्टेंटेनियस एनर्जी के फॉर्म में लिखना रहेगा तो मैं यहाँ पे लिखूँगा V of T into I of T into D T, है ना, जीरो से टी, जीरो से टी, जो भी टाइम रहेगा उस हिसाब से। तो इस तरीके से भी एनर्जी के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो एनर्जी क्या होता है, capacity to do work is called energy. तो सिंपल पावर और एनर्जी क्या है, एक दूसरे के ही, अ, फॉर्मूले है। पावर से एनर्जी, एनर्जी से पावर बनाना बड़ा आसान है, और दोनों इंटर रिलेटेड है कि भाई कितने वॉट को कितनी देर के लिए, कितना वॉट का पावर है, पावर क्या है, Voltage और करंट की रेटिंग का मल्टीप्लीकेशन, और उसको कितनी देर तक आप चला रहे हो वो बन जाती एनर्जी, है ना, वो क्या बन जाती है, एनर्जी बन जाती है। तो बस इतना सा ही आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो मैं फटाफट रिवाइज करवा देता हूँ। आज के सेशन में हम इलेक्ट्रिफाइड सेशन हमने किया, उसमें देखा हमने Voltage EMF Potential के बारे में जानकारी ली, Voltage को इलेक्ट्रिक प्रेशर भी बोलते हैं, एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन देखी, इस तरीके से हमने यूनिट देखी, वोल्ट उसकी यूनिट होती है, टाइप्स देखे एसी डीसी दोनों के दोनों। उसके बाद हमने देखा डिफरेंस बिटवीन EMF और Potential Difference के बीच में क्या डिफरेंस होता है, वो हमने देखा, वो जाना क्योंकि बहुत जरूरी था, ठीक है। नेक्स्ट हमने देखा कि भाई पावर और एनर्जी के बीच में किस तरीके से रंगीला और रुस्तम की जुगलबंदी रही और उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी बिल का क्या किया और कहां डिफरेंस आ रहा था, बिकॉज ऑफ टाइम, है ना। Volt, watt meter power measure करता है, इलेक्ट्रोडायनोमीटर एनर्जी मेजर करता है, दोनों की यूनिट क्या आती है, एनर्जी की होती है जूल और इसकी होती है वॉट, ठीक है। ऐसा यूनिट की बात कर रहे हैं। अच्छा, इनकी यूनिट तो अपन ने लिखी नहीं एनर्जी की, तो सबकी सबकी जो जूल एनर्जी हो जाएगी, अरे पावर नहीं, ये तो पावर है, है ना, एनर्जी वाली स्लाइड पे इन सबकी वॉट लिख लेना है ना, इनकी यूनिट सबकी क्या लिखोगे, वॉट। और एनर्जी वाली स्लाइड पे क्या लिखोगे, सबके जूल, सबकी यूनिट क्या है, जूल है। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, क्योंकि अब हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट के चारों चीजें हमने खत्म कर ली है। नेक्स्ट लेक्चर से अब आपका क्वेश्चन हो सर इसके ऊपर क्वेश्चन, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछने जैसा कुछ भी नहीं था कि पावर एनर्जी Voltage के ऊपर कोई भी बहुत ज्यादा बेहतर क्वेश्चन नहीं बन सकते थे, तो हम ब-, इससे रिलेटेड एक का दुक्का जो क्वेश्चन है, यूनिट क्या होगी, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कराता तो उसका कोई मतलब नहीं रहता है ना। तो जो अगला टॉपिक है फंडामेंटल एलिमेंट, जहां पे हम रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस पढ़ेंगे, वहां पे भर भर के क्वेश्चन देखेंगे, तो इनके भी रिलेटेड क्वेश्चन वहीं पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you so much.